असलाम अलेकुम वेलकम टू रियक्टिस्तान किचिन तो आज रियक्टिस्तान किचिन में बनने जा रहा है शामी कबाब तो चले स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम लेंगे एक पाव उबली हुई चिकन, एक पाव उबली हुई चनी की दाल, अब इसको हम ब्लेंड करेंगे मिक्षर हो गया इत्यार, अब इसको मिक्स करने के लिए बॉल में डालेंगे अब हम इसमें मसाले एड़ करेंगे फिर हम इसमें एक अदद अंड़ा शामिल करेंगे ताके कबाब ना ठूटें और सही तरीके से बन सकें अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे कबाब मिक्सर हो गया त्यार, अब हम इससे कबाब बनाएंगे कबाब की टिक्की बनाने के लिए हम 50-60 ग्राम का मिक्सर इस्तामाल करेंगे अब इसको फ्राइ करेंगे आप चाहें तो इसको अंडे में डिप करके फ्राइ कर सकते हैं हम इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइ करेंगे अब इनको प्लेट में निकालेंगे शामी कबाब हो गए रेड़ी अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सबस्क्राइब करें मिलते हैं और मज़दार रेस्पी के साथ तब तक के लिए अल्नाफिज सबस्क्राइब करें मिलते हैं